Hello my genius family, this is Purushottam here welcoming you to Genius Academics. आज के हमारे इस सेशन में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज हम स्टैंडर्ड 10 का चैप्टर Life Processes के टॉपिक Respiration को बहुत ही बढ़िया तरीके से समझने वाले हैं और इस तरीके से समझेंगे कि वीडियो के साथ-साथ आप बोर्ड्स के लिए भी प्रिपेयर होते जाओ। So let's begin with our today's session. So let's understand what is respiration और Respiration की जरूरत है क्या हमारे बॉडी में। तो देखो, हम जो भी काम करते हैं, फॉर एग्जांपल हम राइटिंग वर्क करते हैं या फिर हम वॉकिंग करते हैं, तो उस वक्त हमारे सेल्स को energy चाहिए होती है। और ये energy कौन से प्रोसेस से आती है? तो ये कौन से प्रोसेस से आती है energy? With the help of respiration. तो Respiration में ऐसा होता क्या है? तो respiration is the breakdown of glucose to get energy. तो Respiration क्या है? सिंपली जो हमारे सेल में जो भी glucose होता है, तो Respiration प्रोसेस में क्या होता है, उस glucose का ब्रेकडाउन होता है। और जब glucose टूटता है, जब glucose ऑक्सीडाइज होता है, तो हमें energy मिलती है। मान लो मैं अभी लिख रहा हूं, तो मेरे हैंड्स में क्या होगा, glucose, बहुत सारे glucose टूट रहे होंगे और तभी मैं लिख पा रहा हूं, मैं काम कर पा रहा हूं और तभी मेरे हाथ में energy आ रही है। तो कैसे आ रही है? With the help of respiration. Respiration में glucose का ब्रेकडाउन हो रहा है, जिसकी वजह से energy रिलीज होती है। ओके, और ये सब प्रोसेस कहाँ पे हो रहा है? This breakdown of glucose takes place inside cell, so it is also called cellular respiration. ये जो पूरा प्रोसेस है, जो glucose टूट रहा है, ये कहाँ पे टूट रहा है? सेल के अंदर। जो हमारा सेल होता है उसके अंदर glucose टूट रहा है और हमें energy मिल रही है। तो इसलिए हम क्या बोलते हैं इसे? सेलुलर Respiration, क्योंकि ये Respiration कहाँ पे हो रहा है? हमारे सेल के अंदर। हमारी बॉडी पूरी सेल से बनी हुई है, तो हमारे सेल के अंदर होता है respiration. That's why we called it cellular respiration. अब देखो इसका केमिकल इक्वेशन क्या है। तो जो glucose है C six H twelve O six, ये glucose का फॉर्मूला है। अब ये जो glucose है वो oxygen के साथ क्या करता है? रिएक्ट करता है। जो हम इनहेल करते हैं ना oxygen, ओके, वो हमारे सेल तक जाता है। आपको पता है जब हम oxygen को अंदर लेते हैं तो वो हमारे पूरे सेल तक जाता है, और जैसे वो सेल में जाता है तो glucose के साथ मिलके क्या होता है, हमें energy मिलती है। ये देखिए energy मिलती है और साथ में carbon dioxide रिलीज होता है।
हम oxygen इनहेल करते हैं, इनहेल करना यानी कि अंदर लेते हैं, तो हम बाहर क्या देते हैं? CO2। Okay, तो ये CO2 कहाँ से आता है? हमारा सेल Respiration कर रहा होता है, हमारा सेल glucose तोड़ता है ना, तो वो oxygen को यूज कर लेता है और बदले में CO2 release करता है और साथ में water भी रिलीज होता है और हमें मिल जाती है energy in the form of ATP। Now what is ATP? तो एटीपी आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा है और एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। और ये एटीपी की जरूरत क्या है? तो एटीपी हमारा energy currency of the cell है। जैसे मान लो आप कोई भी शॉप पे जाते हो तो आपको करेंसी देनी पड़ती है ना, तभी आपको सामान मिलता है बदले में। वैसे ही हमारे बॉडी में energy के लिए कौन सी करेंसी होती है? एटीपी। एटीपी हमारी करेंसी की तरह काम करती है और एटीपी की वजह से ही हमें energy मिलती है। ओके, अब देखो बहुत से स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है कि क्या ब्रीथिंग और Respiration सेम है, Respiration and breathing are same और डिफरेंट। ये बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है और कई स्टूडेंट्स ऐसा भी सोचते हैं कि Respiration और ब्रीथिंग दोनों सेम हैं, तो ये बिल्कुल रॉन्ग है। Respiration एंड ब्रीथिंग सेम नहीं है। ब्रीथिंग हमारा Respiration का पार्ट है और Respiration हमारा एक पूरा ये एक Chemical process है। So let's understand the difference between Respiration and breathing. So let's understand the difference between Respiration and breathing, ताकि हमें थोड़ा सा भी डाउट ना रहे, हम ये कंफ्यूजन में ना रहे कि Respiration और ब्रीथिंग दोनों सेम है, ऐसे कंफ्यूजन हमें नहीं रखना है। सो इसका डिफरेंस हम देख लेते हैं। तो Respiration क्या है? It's oxidative breakdown of food to release energy. तो Respiration में हमने देखा कि glucose क्या हो रहा है, वो ऑक्सीडाइज हो रहा है। हमने देखा ना, oxygen के साथ मिलके वो हमें energy दे रहा है, तो ये हमारा Respiration होता है। पर ब्रीथिंग क्या होता है? ब्रीथिंग में ऐसा कुछ नहीं होता। ब्रीथिंग मत, मतलब सिंपल सांस लेना, आप अंदर लो, अ, एयर को और बाहर एक्सहेल कर दो, बस वही हमारा Respiration होता है। Process of inhaling O2 and exhaling CO2, that is simply breathing. आप सांस अंदर ले रहे हो, सांस बाहर छोड़ रहे हो, बस वही ब्रीथिंग है। पर Respiration क्या है? जो हमारा glucose होता है वो oxygen के साथ मिलके एक Chemical process कर रहा है और उससे हमें energy मिल रही है। So you understood this first difference. तो देखिए कितना बड़ा डिफरेंस है। ये जो ब्रीथिंग है ना, ये Respiration का ही पार्ट है, ऐसे हम बोल सकते हैं, क्योंकि देखो ब्रीथिंग हो रहा है, हम सांस ले रहे हैं, तभी हमारे सेल तक oxygen पहुँच रहा है और हमारा Respiration हो पा रहा है। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है?
कि respiration is a biochemical process, यानी कि जो हमारा Respiration है वो एक बायोकेमिकल प्रोसेस है। बायोकेमिकल प्रोसेस यानी कि आपने देखा कि किस तरीके से एक केमिकल प्रोसेस हो रहा है। जो glucose है वो oxygen के साथ मिलके carbon dioxide रिलीज कर रहा है, water रिलीज कर रहा है और साथ में हमें energy दे रहा है, और उसी energy की वजह से हम कोई भी काम कर पा रहे हैं। और देखो ब्रीथिंग क्या है, breathing is simply a physical process, इसमें कोई भी केमिकल प्रोसेस नहीं हो रहा। आप सिंपली सांस अंदर ले रहे हो और CO2 बाहर छोड़ रहे हो, that is only breathing. Okay, तो ये एक सिंपल सा फिजिकल प्रोसेस है। अब देखो Respiration क्या है। Respiration is a slow process, ये इतनी जल्दी नहीं होता Respiration, इसमें थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि glucose को तोड़ना है और उससे हमें energy लेना है, तो ये थोड़ा स्लो स्लो प्रोसेस हो जाता है। पर वही Respiration, ब्रीथिंग की बात करें तो ब्रीथिंग क्या है, एक रैपिड प्रोसेस है। अभी मैं बोल भी रहा हूं तो मैं क्या कर रहा हूं, ब्रीथिंग कर रहा हूं, तो कितनी जल्दी जल्दी हो रहा है। हम सांस अंदर लेते हैं, सांस बाहर छोड़ते हैं, हो गया हमारा ब्रीथिंग। तो ये हमारा बहुत ही रैपिड यानी कि फास्ट प्रोसेस है, पर Respiration हमारा स्लो प्रोसेस है। अब टॉपिक आता है breakdown of glucose in various pathways, और ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से क्वेश्चन हाईली एक्सपेक्टेड होते हैं, तो इसको बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझना है और मैं भी आपको बिल्कुल बेसिक से समझाऊंगा ताकि ये टॉपिक को आप बिल्कुल अच्छे से समझ जाओ और एक भी क्वेश्चन आ जाए तो उसे आप छोड़ कर ना आओ। ओके, तो इसे हम बहुत ही अच्छे तरीके से अभी हम समझते हैं। तो पहली बात कि हम इसमें पढ़ेंगे क्या, तो जो हमारा glucose होता है ना वो अलग-अलग तरीके से टूटता है, वो ये कंडीशन पे डिपेंड करता है, जैसा कंडीशन होगा उस हिसाब से हमारा glucose टूटता है। अब देखो glucose जो है उसमें कितना कार्बन होता है, सिक्स कार्बन होता है। ओके, glucose हमारा six-carbon molecule है, यानी कि वो इस तरीके से six-carbon molecule उसमें होता है, थ्री फोर फाइव सिक्स, इस तरीके से छह कार्बन मॉलिक्यूल हमारा glucose के अंदर होता है। अब देखो cytoplasm के अंदर, cytoplasm यानी कि हमारा जो सेल होता है उसके अंदर जेली लाइक सब्सटेंस होता है। ओके, जेली लाइक सब्सटेंस जिसे हम बोलते हैं cytoplasm. तो cytoplasm के अंदर ही हमारा glucose क्या होता है, तीन तीन कार्बन में टूट जाता है। ये देखो, ये हमारा सिक्स कार्बन था ना, सिक्स कार्बन, तो ये क्या होगा, बीच से टूट जाएगा इधर से। ओके, इधर से टूट जाएगा और ये तीन तीन कार्बन का दो pyruvate बना लेगा। एक कार्बन का pyruvate ये रहा, तीन कार्बन, और दूसरी जगह तीन कार्बन। तो इधर क्या हो रहा है कि हमने देखा कि ये three-carbon molecule में टूट गया और इसको हम क्या बोलते हैं, pyruvate. ये जो आपको थ्री कार्बन की चेन दिख रही है ना, ये क्या है, हमारा pyruvate है। ओके, three-carbon molecule.
और देखो glucose टूट रहा है, भले तीन तीन में टूट रहा है, पर इधर ब्रेकडाउन हो रहा है तो साथ में हमें energy भी मिलती है। मैंने आपको बताया ना, जब भी, भी glucose का ब्रेकडाउन होता है तो हमें साथ में energy भी मिलती है। तो इधर जो six-carbon molecule हमारा glucose था वो हमारा cytoplasm के अंदर, सेल में जो cytoplasm है उसके अंदर वो थ्री थ्री कार्बन pyruvate में टूट गया। Three carbon pyruvate, three carbon pyruvate, तो इस तरीके से वो दो pyruvate में टूट गया तीन तीन कार्बन के। अब देखो इसके बाद ये सब में सेम रहेगा, ये जो प्रोसेस है सब में सेम रहेगा। अब इसके बाद देखो, इसके बाद ये कंडीशन पे डिपेंड करता है। पहली कंडीशन हम इसकी देखते हैं, in the presence of oxygen, यानी कि जब आपके बॉडी में अच्छी खासी oxygen प्रेजेंट है। आप मान लो अभी हम नॉर्मली बैठे हुए हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, हमारे बॉडी में बहुत ही अच्छी अमाउंट ऑफ oxygen जा रही है, हमारे शरीर को जितना oxygen चाहिए उतना उसे मिल रहा है और वो एकदम आराम से energy रिलीज कर रही है। तो जब भी प्रेजेंस ऑफ oxygen में क्या होता है, जो हमारा pyruvate होता है, pyruvate मैंने आपको बताया ना, जो glucose है वो टूट गया तीन तीन कार्बन molecule में, जिसे हम pyruvate बोल रहे हैं। तो pyruvate क्या होगा, जब भी, भी oxygen होगा तो ये किस में चला जाएगा, mitochondria में। ओके, सेल के अंदर आपको पता है ना सेल ऑर्गेनल होता है एक, जिसे हम क्या बोलते हैं, mitochondria. और ये mitochondria के अंदर क्या होता है, जब भी, भी oxygen प्रेजेंट रहेगा तो ये pyruvate इसके अंदर cytoplasm से mitochondria के अंदर एंटर कर जाएगा और mitochondria के अंदर ही ये carbon dioxide बनाएगा प्लस water बनाएगा, साथ में energy देगा। ओके, अब ये देखो carbon dioxide कितना कार्बन का बना हुआ होता है, वन कार्बन मॉलिक्यूल है ये। तो इधर हम क्या देख रहे हैं, जो ये तीन कार्बन था ये और टूट गया, mitochondria में जाने के बाद ये और एक एक कार्बन मॉलिक्यूल में टूट गया। तो इधर हम क्या देख रहे हैं कि जो थ्री कार्बन था वो कंप्लीटली टूट गया, किसकी वजह से, oxygen की वजह से। जब हमारे बॉडी में अच्छी खासी oxygen जा रही थी तो हमारा जो थ्री कार्बन मॉलिक्यूल था वो एक एक कार्बन मॉलिक्यूल में आराम से टूट गया और जिसकी वजह से हमें carbon dioxide रिलीज हुआ, साथ में water रिलीज हुआ और हाई अमाउंट ऑफ energy भी रिलीज होता है, अबाउट थर्टी एट एटीपी। अब ये जो थर्टी एट एटीपी है ना, it's large amount of energy. Okay, तो इधर हम क्या देख रहे हैं कि जब oxygen प्रेजेंट है तो अच्छी खासी energy हमें मिल रही है। अब देखते हैं कि जब लैक ऑफ oxygen होता है तो क्या होता है, यानी कि जब हमारे बॉडी में oxygen की कमी हो जाती है। अब oxygen की कमी कब होती है, जब हम फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, यानी कि जब हम कोई भारी काम करते हैं, यानी कि देखो, जब भी कोई भी जिम में जिम में जाते हैं या फिर आप सिंपली रनिंग भी करते हो तो उस वक्त हमारे बॉडी को ज़्यादा एनर्जी चाहिए होता है ताकि वो ज़्यादा काम कर सके। जब आप भागते हो तो आपने देखा होगा आप जल्दी थक जाते हो, तो उधर क्या होता है, आपकी एनर्जी यूज हो रही होती है और उस वक्त अगर आपके बॉडी को उतनी oxygen नहीं मिलेगी तो वो क्या हो जाएगा, एनर्जी लेवल कम हो जाता है। तो जब भी लैक ऑफ oxygen होता है तो कैसे हमें ये हमें एनर्जी मिलती है तो वो देखते हैं। तो जब भी ये होगा ना, तो देखो ये जो थ्री कार्बन मॉलिक्यूल है, ये जो है बिना oxygen के ही क्या होगा, हमें एनर्जी देने लगेगा और ये टूट नहीं पाता। टूट नहीं पाएगा तो ये थ्री कार्बन है तो थ्री कार्बन ही रहेगा। तो ये देखिए लैक्टिक एसिड बनेगा जो कितना है, थ्री कार्बन मॉलिक्यूल, और साथ में हमें एनर्जी मिलेगा। तो हमारी बॉडी क्या करती है कि कुछ ना मिले उससे अच्छा थोड़ा बहुत ही एनर्जी मिले तो हमारी बॉडी काम चलाती है in the lack of oxygen. जब आप कोई भी काम कर रहे हो फिजिकल एक्सरसाइज, आपके बॉडी को एनर्जी तो चाहिए तभी आप कुछ भी काम कर पाओगे, पर आपके बॉडी में उतनी oxygen ही नहीं जा रही है तो आपकी बॉडी क्या करेगी, बिना oxygen के ही क्या करेगी, वो आपको एनर्जी देगी पर साथ में वो लैक्टिक एसिड देगी। लैक्टिक एसिड क्यों? क्योंकि उधर oxygen नहीं पहुंच रहा तो ये कार्बन टूट ही नहीं पा रहा और ये थ्री कार्बन का थ्री कार्बन ही रह जा रहा है। और नीचे वाले केस में हमने क्या देखा था, इधर मस्त oxygen पहुंच रहा था, जिसकी वजह से ये तीन कार्बन जो था ना वो क्या हो रहा था, एक एक कार्बन में से टूट गया, एक एक कार्बन में टूट गया, जिसकी वजह से हमें carbon dioxide मिला। पर इधर तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा, इसलिए हमें इधर लैक्टिक एसिड मिलता है और साथ में हमें एनर्जी मिल जाता है अच्छा खासा। ओके, पर ये अबाउट टू एटीपी ही होता है, टू एटीपी मतलब कम मिल रहा है पर कुछ ना मिलने से अच्छा कुछ मिल ही रहा है। ओके, और ये जो होता है ये थर्टी एट एटीपी था, तो आप देख रहे हो डिफरेंस, इधर सिर्फ टू एटीपी अबाउट, ओके, और इधर थ्री एटीपी मिल रहा है, तो कितना ज्यादा डिफरेंस है। तो इधर जब लैक ऑफ oxygen होता है तो हमें इतनी एनर्जी में काम चलाना पड़ता है। अब देखो ये जो लैक्टिक एसिड है ये अच्छी चीज नहीं है हमारे लिए। लैक्टिक एसिड जब जमा हो जाती है हमारे बॉडी में तो वो हमें पेन देती है। ओके, हमारे मसल में दर्द होने लगता है। जब आप कोई भी फिजिकल एक्सरसाइज कर लेते हो, हैवी फिजिकल एक्सरसाइज, उसके बाद दो तीन दिन बाद आपके मसल्स बहुत दर्द होते हैं। वो क्यों दर्द होता है? लैक्टिक एसिड की वजह से। ओके, ये हमारे मस्कुलर क्रैम्प कर देता है, यानी कि हमारे मसल्स में पेन होने लगता है लैक्टिक एसिड की वजह से। तो ये आपको वन मार्क्स के लिए भी पूछ सकते हैं कि मसल्स में किसकी वजह से हमें मस्कुलर पेन होता है, तो वो लैक्टिक एसिड की वजह से। ओके, अब हमने सेकंड कंडीशन भी देख लिया, अब देखो थर्ड कंडीशन देखते हैं, और वो किसमें, yeast में। Let me erase it. Okay, अब हम देखते हैं कि ईस्ट में हमें कैसे मिलता है, ओके, oxygen, ये energy, yeast कैसे अपनी energy लेता है। तो देखो ईस्ट के अंदर क्या होता है, जो ये pyruvate होता है, थ्री कार्बन pyruvate, ये क्या होगा, बिना oxygen के ही टूटेगा। ये जो थ्री कार्बन है ना, ये क्या होगा, ऐसे बीच से एक कार्बन अलग हो जाएगा और दो कार्बन ऐसे, ये दो कार्बन और एक carbon molecule. तो इधर क्या हो रहा है, इधर ये जो pyruvate है ये टू carbon molecule में ही टूट रहा है। तो ये जो टू carbon molecule है ये ethanol है। ओके, ethanol में हमारा टू carbon molecule है और ये जो बचा हुआ एक oxygen है, ये हमारा एक oxygen carbon dioxide के फॉर्म में बाहर रिलीज हो जाता है और साथ में इसे मिलता है ईस्ट को energy. और yeast you know ना, it's a unicellular fungi. Okay, ये ईस्ट क्या है हमारा, एक फंगी है, ईस्ट हमारा फंगी है। ओके, तो ईस्ट के अंदर क्या होता है, हमें दो कार्बन, ये देखो टू कार्बन है जो हमें मिल रहा है ethanol, टू carbon molecule, और ये जो एक कार्बन है ये हमें मिल रहा है in the form of carbon dioxide और साथ में energy मिलती है। अब देखो ईस्ट का भी हमने समझ लिया कि ईस्ट इस तरीके से respiration कर रहा है और अपनी energy ले रहा है। तो आपने देखा किस तरीके से सभी हम ह्यूमन बींग्स कैसे energy ले रहे हैं, ईस्ट कैसे energy ले रहा है, ये हमने समझ लिया। अब देखो आपके एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं कि ईस्ट से रिलेटेड, ओके, ईस्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो ये जो ईस्ट है ना, ये जो ईस्ट है इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है हमारे ब्रेड्स में, जो भी बेक, बेकरी वाले होते हैं उन लोग ईस्ट का यूज करते हैं। देखो कैसे ये जो ईस्ट है हमारा, ये क्या रिलीज कर रहा है, carbon dioxide गैस। अब देखो जब इसको हम डो में डालते हैं ना, जो ब्रेड के लिए आटा होता है ना, उसमें हम लोग किसको डालते हैं, ईस्ट को डालते हैं। और ये ईस्ट अंदर उधर करता क्या है, ईस्ट तो अपना respiration करेगा ना, ईस्ट को भी energy चाहिए, भाई ये भी सांस ले रहा है, ये भी जिंदा है, तो इसको तो energy चाहिए ना, सभी को energy चाहिए। तो ईस्ट अपनी energy के लिए क्या करेगा, respiration करेगा, और respiration करेगा तो ये सारे प्रोसेस होगा उसमें। ओके, तो ये जब भी प्रोसेस होगा तो साथ में क्या रिलीज होगा, carbon dioxide गैस। ये देखो carbon dioxide गैस रिलीज हो रहा है ना, तो ये carbon dioxide गैस है, ये एक जगह नहीं रहेगा, ये रिलीज होगा। तो ये जब निकलता है ना carbon dioxide गैस, तो ये पूरे आटे में क्या कर देता है, हॉल कर देता है, छेद छेद करके ये बाहर निकल जाता है carbon dioxide, जिसकी वजह से हमारा ब्रेड क्या हो जाता है, एकदम फ्लफी हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है। जो भी आप केक्स भी खाते हो तो वो क्या होता है, एकदम फ्लफी होता है। क्यों फ्लफी होता है, इस ईस्ट की वजह से।
ये ईस्ट उसके अंदर होता है तो ये carbon dioxide release करता है मस्त, और ये carbon dioxide की वजह से केक के ब्रेड में छेद छेद हो जाता है और वो एकदम मुलायम सॉफ्ट हो जाता है, स्पॉन्जी। तो आप समझ गए ईस्ट का यूज क्यों करते हैं, क्योंकि ईस्ट हमारा carbon dioxide गैस रिलीज करता है और ये carbon dioxide गैस हमारे केक को स्पॉन्जी बनाता है। अंडरस्टूड दिस? अब देखो इधर हमने एक चीज ऑब्जर्व की कि हमारा Respiration oxygen के प्रेजेंस में भी हो रहा है, बिना oxygen के भी हो रहा है। तो इधर से हमें क्या पता चल रहा है कि Respiration दो तरीके से होता है, एक तो बिना oxygen के और एक oxygen के साथ। तो इसलिए हम Respiration को क्लासिफाई करते हैं दो कैटेगरी में। हमने देखा ना एक बार oxygen के साथ भी हो रहा है, इधर mitochondria के अंदर oxygen के प्रेजेंस में हो रहा था, पर जब oxygen नहीं मिल रही थी तब भी हो रहा था, ऐसा नहीं था कि नहीं हो रहा Respiration, तब भी हो रहा था। तो इधर क्या हो रहा है, oxygen के प्रेजेंस में भी हो रहा है, oxygen के एब्सेंट में भी हो रहा है। तो इसलिए हम Respiration को टू कैटेगरी में क्लासिफाई करते हैं, and that is aerobic respiration and anaerobic respiration. Aerobic respiration यानी कि जब हमारा Respiration हो रहा है oxygen के प्रेजेंट में, तो उसे हम बोलते हैं Aerobic Respiration. जैसे हमने इधर देखा, इधर हमने देखा ना oxygen मस्त मिल रहा था और इधर Respiration हो रहा था, तो ये हमारा हो गया Aerobic Respiration. और हमने ईस्ट में देखा कि ईस्ट क्या कर रहा है, बिना oxygen के ही मस्त energy बना रहा है, तो वो हमारा किस में आ जाएगा, Anaerobic Respiration. यानी कि वो Respiration कर रहा है पर बिना oxygen के, in the absence of oxygen. अब चलो ये Aerobic Respiration और Anaerobic Respiration में डिफरेंस और अच्छे से समझते हैं। सो अब टाइप्स ऑफ Respiration के बारे में जानते हैं। तो टाइप्स ऑफ Respiration मैंने आपको बताया, Aerobic Respiration and Anaerobic Respiration, और इसका आप डिफरेंस समझते हैं। तो देखो Aerobic Respiration यानी कि मैंने आपको बताया जो Respiration हमारा हो रहा है in the presence of oxygen, that is known as aerobic respiration. The respiration that takes place in the presence of oxygen, okay, aerobic respiration. अब Anaerobic Respiration क्या है? It takes place in the absence of oxygen. बिना oxygen के ही हमारा, अ, जब Respiration होता है तो वो हमारा Anaerobic Respiration होता है। Next point, occurs in mitochondria. तो हमने देखा Aerobic Respiration कहाँ पे हो रहा था, हमारे सेल के अंदर, mitochondria के अंदर हमने देखा था कि Aerobic Respiration हो रहा था। Oxygen उसको, अ, pyruvate को अपने साथ mitochondria में लेके गया और उधर उसको तोड़ डाला किसमें, carbon dioxide में, साथ में water रिलीज किया और energy हमें मिली। तो ये कहाँ पे हो रहा था, mitochondria के अंदर।
पर जो Anaerobic Respiration था, जैसे कि हमने देखा yeast में, और हमारे अंदर भी होता है जब हमारे बॉडी में उतनी oxygen नहीं पहुँच पाती और हमारे बॉडी को ज़्यादा oxygen चाहिए होता है, पर हमारी बॉडी में उतनी oxygen जाती ही नहीं है, तो हमारा बॉडी भी Anaerobic Respiration करता है। तो ये कहाँ पे होता है? cytoplasm के अंदर ही हो जाता है, क्योंकि हमारे बॉडी को जल्दी जल्दी वो energy चाहिए होता है। जब भी हम फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, कोई हैवी फिजिकल एक्सरसाइज, तो हमारे बॉडी को ज़्यादा ज़्यादा energy चाहिए होता है। तो ये क्या करती है, हमारे बॉडी जल्दी से cytoplasm के अंदर ही क्या कर देती है, उसको तोड़ देती है और energy हमें दे देती है। Okay, lactic acid plus energy दे रहा था, हमने देखा था ना। अब देखो थर्ड पॉइंट, एंड प्रोडक्ट्स क्या होते हैं Aerobic Respiration के? Carbon dioxide plus H two O और साथ में हमें energy मिलती है। तो हमने देखा था कि Aerobic Respiration यानी कि जब हमारे बॉडी में अच्छी खासी oxygen जा रही थी तो हमें carbon dioxide रिलीज हो रहा था, साथ में water रिलीज हो रहा था और energy मिल रही थी। पर Anaerobic Respiration में क्या था, हमने देखा अल्कोहल रिलीज हो रहा था, यानी कि ethanol. Okay, ethanol is a form of alcohol. Yeast में हमने देखा ethanol फॉर्म हो रहा था और हमारे अंदर लैक्टिक एसिड फॉर्म हो रहा था Anaerobic Respiration के वक्त। फोर्थ पॉइंट देखते हैं, more amount of energy is released. हमने देखा था Aerobic Respiration में अराउंड 38 एटीपी रिलीज हो रहा था, पर वही Anaerobic Respiration में अबाउट ओनली 2 एटीपी रिलीज हो रहे थे। तो इधर क्या हो रहा है, कितना कम, अ, अ, अमाउंट ऑफ energy रिलीज हो रहा है, पर Aerobic Respiration में ज्यादा अमाउंट ऑफ energy रिलीज हो रहा है। Fifth point is our example. तो Aerobic Respiration कहाँ पे होता है? एनिमल्स में होता है और बहुत सारे प्लांट्स में भी होता है Aerobic Respiration. और ये जो Anaerobic Respiration है ये कहाँ पे होता है? जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे मसल्स में oxygen कम पड़ जाती है, तो ये Anaerobic Respiration कहाँ पे होता है? हमारे मसल्स के अंदर। हमारे बॉडी में भी कहाँ पे होता है? हमारे मसल्स के अंदर। जब आप भाग रहे होते हो तो आपके पैर के मसल्स में भी ये Anaerobic Respiration होने लगता है। जब आप ज्यादा भागोगे ना तो आपका पैर में भी Anaerobic Respiration होगा और दो दिन बाद आपका पैर फिर दर्द करता है। किसकी वजह से? मैंने आपको बताया था लैक्टिक एसिड की वजह से। लैक्टिक एसिड बन जाता है और बाद में जब हम भाग तो लेते हैं उसके बाद हमें दो दिन बाद पता चलता है उसका मजा। ओके, लैक्टिक एसिड की वजह से। अब देखो दूसरा एग्जाम्पल क्या है, yeast. Yeast मैंने आपको बताया था फंगी, जो जिसे हम कहाँ पे यूज कर रहे थे, ब्रेड बनाने में। ब्रेड में उसे डाल देते हैं और वो ब्रेड में क्या करता है, carbon dioxide रिलीज करते जाता है और ब्रेड में छेद छेद करके उसे एकदम मुलायम सॉफ्ट कर देता है, एकदम स्पॉन्जी कर देता है। ओके, और, अ, दूसरे ऑर्गेनिज्म में भी ये होता है। तो ये हम समझ गए Aerobic Respiration और Anaerobic Respiration में डिफरेंस।
So we understood respiration topics. और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको ये respiration टॉपिक्स के नोट्स चाहिए तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, जहां पर जाकर आप पूरे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही इजीली। और हाँ, अगर ये वीडियोस आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन सब्सक्राइब नाउ और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि वीडियोस आते ही आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाए और आपसे कोई वीडियो मिस ना हो जाए, इसलिए आप बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो meet you in the next session, take care and bye bye.